नमस्कार दोस्तों, buy sell signal software में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं। आज हम एनालिसिस करेंगे और परफॉर्मेंस चेक करेंगे। लास्ट 2 मंथ का nifty का परफॉर्मेंस हम चेक करेंगे, कितना प्रॉफिट हुआ है टोटली मैं आपको बताऊंगा, और जो ट्रेड सही होगा उसमें ही हम ट्रेड करेंगे, जो गलत ट्रेड होगा उसमें हम ट्रेड नहीं करेंगे। तो ऑलमोस्ट 5 लाख का प्रॉफिट हुआ है। आइए देखते हैं लास्ट 2 मंथ के अंदर कौन सा कौन सा ट्रेड आया है और कौन सा कौन सा सिग्नल हिट हुआ है और कौन सा फेक हुआ है, चेक करते हैं। 26 नवंबर को buy sell signal जनरेट हुआ था। ये सेल सिग्नल कंफर्म था। मैं आपको पहले बता देता हूँ कंफर्मेशन कैसे मिलता है। सेल सिग्नल के पहले एक डाउन साइड अगर एरो बनता है तो सेल सिग्नल कंफर्म बन जाता है। साथ में हमारा सेकंड सीट का भी वेरिफिकेशन रहता है। अगर सेकंड सीट में हमें ये व्हाइट कलर की ट्रेडिंग लाइन से मार्केट नीचे होता है तो मार्केट में सेल आ जाता है, डबल वेरीफाई ट्रेड हो जाता है, तो ऑलरेडी नीचे की तरफ है और नीचा नीचे की रिबन भी रेड होना चाहिए। तो इसका मतलब ये होता है कि ये जो सेल सिग्नल है वो डबल वेरीफाइड ट्रेड है। ये सेल सिग्नल कंफर्म था। अब उसका एग्जिट यहाँ पर हुआ तो पहला ट्रेड हमारा सक्सेस रहा, ऑलमोस्ट करीबन सित्तेर पॉइंट इसके अंदर दिया। उसके बाद बाई सिग्नल आया, बाई सिग्नल भी परफेक्ट ट्रेड था क्योंकि बाई के पहले ऊपर की साइड का एरो दिया था। करीबन यहाँ से उसका एग्जिट करवाया, इसमें 30 पॉइंट का मूवमेंट दिया। दूसरा उसने ट्रेड दिया था सेल करने का, वो तारीख थी 28 तारीख को दिया था। सेल सिग्नल कंफर्म था। क्यों कंफर्म था? क्योंकि उसके पहले एक डाउन साइड एरो आपको दिया गया था, तो ये सेल सिग्नल हमारा कंफर्म ट्रेड था। साथ में हम सीट नंबर 2 का है तो देखिए तो यहाँ सेल बना था और नीचे हमें मेनली चेक करना होता है ये व्हाइट कलर की ट्रेडिंग लाइन। अगर व्हाइट कलर की ट्रेडिंग लाइन से मार्केट नीचे है तो सेल सिग्नल कंफर्म है और ये डबल वेरीफाइड ट्रेड है तो अच्छी तरह से मार्केट नीचे जाएगा। ये परफेक्ट ट्रेड था। अब आगे जाकर आपको यहाँ पर बोला गया था कि ये और नीचे गिरने वाला है, होल्ड रखिए। दूसरे दिन थोड़ा गैप अप में ओपन हुआ तो हम इसमें ये बाई सिग्नल तो फेक है, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि अगर बाई के पहले ऐसा ऊपर की साइड का एरो बनता है तो ही हम बाई में काम करेंगे। हमारा पोजीशन कंटिन्यू रख सकते हैं। आप पोजिशनल में अगर ट्रेड करते हैं तो आपका एग्जिट यहाँ पर बनेगा। यहाँ उसने एक ऊपर की साइड का एरो दे दिया, मतलब कि आपका पोजीशन एग्जिट। आगे जाकर आपको यहाँ पर बोल दिया कि ये बाई सिग्नल परफेक्ट है, कंफर्म है। क्यों कंफर्म है? क्योंकि बाई के पहले देखिए तो एक ऊपर की साइड का डबल कंफर्मेशन एरो आया है, एक यहाँ पर आया है, दूसरा यहाँ पर आया है। इसका मतलब ये हुआ कि ये बहुत स्ट्रॉन्ग सिग्नल है, ये बहुत स्ट्रॉन्ग सिग्नल है, आप इसमें ट्रेड करिए। अगर डबल कंफर्मेशन आता है तो डबल क्वांटिटी कर दीजिए। यहाँ हम डबल क्वांटिटी में काम करेंगे क्योंकि software फुल स्ट्रॉन्ग है।
अब आगे जाकर आपको ऑलरेडी यहाँ पर बोला गया है कि होल्ड रखिए और ऊपर जाएगा। आपको यहाँ पर भी बोला गया होल्ड रखिए और ऊपर जाएगा। एक बार उसने इंट्राडे के अंदर आपको एग्जिट करवाया। ये सभी मैंने लाइव ट्रेड है वो ऑलरेडी मैंने लाइव इवेंट के अंदर बताया है, आप चाहे तो पिछले दिनों के अंदर आप चेक कर सकते हैं। आगे जाकर आपको फिर से यहाँ पर बोला गया था होल्ड रखिए और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए और ऊपर जाएगा, तो आपको सपोर्ट मिलेगा रनिंग मार्केट में कि कब तक होल्ड करना है। यहाँ भी बोला था और ऊपर जाएगा होल्ड रखिए, यहाँ भी बोला था होल्ड रखिए और ऊपर जाएगा, यहाँ भी बोला था और ऊपर जाएगा होल्ड रखिए। और करीबन यहाँ पर software ने बोला था कि अब एग्जिट हो जाइए, तो मतलब कि software ने यहाँ पर एग्जिट करवा दिया। अब आगे जाकर software के अंदर यहाँ एक सेल सिग्नल जनरेट होता है, तो हम सेल में काम नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि उसके पहले एक ऊपर की साइड का कंफर्मेशन है, हमें डाउन साइड चाहिए। तो ये सिग्नल है वो फेक सिग्नल है। ये मैंने तब आपको बताया था, सत्रह तारीख को मैंने ऑलरेडी आपको बताया था, बारह तारीख को, कि ये गलत सिग्नल है, इसको अवॉइड करिएगा। आगे जाकर आपको यहाँ पर एक बाई सिग्नल जनरेट हुआ, ये परफेक्ट है। क्यों परफेक्ट है? क्योंकि बाई सिग्नल के पहले एक ऊपर की साइड का ब्लू एरो बना है। अब हमारा सेकंड वेरिफिकेशन भी ले लेते हैं। तो सेकंड वेरिफिकेशन में हमें चेक करना होता है कि यहाँ जो ट्रेडिंग लाइन बनी है व्हाइट कलर की, उनसे मार्केट ऊपर है, हाँ है। नीचे की दोनों रिबन क्या है, ग्रीन में है, हाँ है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर ट्रेड कर देंगे। आगे जाकर software ने आपको बोला था कि होल्ड रखिएगा, मार्केट ऊपर जाएगा, देखिए यहाँ पर बोला है। अब यहाँ एक सेल सिग्नल जनरेट हुआ तो हम इसको इग्नोर करेंगे, हम इसको इग्नोर करेंगे। ये साइडवे का सिग्नल है, फेक सिग्नल है, इसमें ट्रेड नहीं करेंगे। आप चाहे तो कंटिन्यू पोजीशन रख सकते हैं। आपका एग्जिट यहाँ पर हुआ, यहाँ पर आपको एक डाउन साइड एरो डाला, तब आपका एग्जिट हो जाएगा। तो इसमें भी अच्छा रिटर्न मिला। आगे जाकर आपको एक सेल सिग्नल जनरेट हुआ, हमारा कंडीशन मैच करेंगे, सेल के पहले डाउन साइड एरो बना है, हाँ बना है, हम ट्रेड करेंगे। आपका एग्जिट यहाँ पर हुआ, यहाँ पर आपको एग्जिट करवा दिया। अब आगे जाकर आपको बाई सिग्नल दिया, बाई के पहले ऊपर की साइड का एरो था, मतलब कि ये कंफर्म ट्रेड था। अब आगे जाकर आपको बोलता है कि ये और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए, और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए, और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए। वो software को लगा कि अब एग्जिट होने का टाइम आ गया है, तो आपको क्या करवा दिया, एग्जिट करवा दिया यहाँ से। तो ये सभी ट्रेड मैंने लाइव में दिया है, डेट वाइज आप चेक कर लीजिएगा लाइव इवेंट के अंदर। यहाँ सेल सिग्नल दिया था, सेल सिग्नल परफेक्ट ट्रेड था। क्यों परफेक्ट था? क्योंकि सेल के पहले उसने एक डाउन साइड एरो डाला था, इसलिए ये सेल कंफर्म था। यहाँ आपको बोला था होल्ड रखने के लिए, पर अगले दिन उसने ये सॉरी सेम डे पर यहाँ बाई सिग्नल जनरेट हो गया, मतलब कि हम क्या करेंगे, हम ओनली यहाँ पर एग्जिट करेंगे। तो यहाँ पर हम एग्जिट कर लेंगे।
आगे जाकर बाई सिग्नल जनरेट हुआ, बाई में हम काम नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि कंफर्मेशन एरो नहीं मिला है। पर उसने आगे जाकर आपको यहाँ से बोला कि आप यहाँ से ट्रेड कर सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, उसकी नेक्स्ट कैंडल से हम ट्रेड करेंगे। अब आगे जाकर आपको बोला गया है कि होल्ड रखिए और ऊपर जाएगा। अगर आप इंट्राडे में ट्रेड करते हैं तो आपका पोजीशन यहाँ पर ख़त्म हो जाता है, पर पोजिशनल में ट्रेड करते हैं तो आप कंटिन्यू रख सकते हैं। पर ये सिग्नल को इग्नोर करना है जो कि नीचे गया है, पर हम इसको इग्नोर करेंगे। फेक सिग्नल है, गलत सिग्नल है, साइड वे का ट्रेड है। अगर ये नीचे जाएगा तो ज़्यादा रुक नहीं पाएगा। जैसे ही मार्केट नीचे गिरा डायरेक्टली मार्केट ऊपर चढ़ गया। देखिए बाद में मैंने ये भी लाइव में ट्रेड दिया था, आप चेक चेक कर सकते हैं हमारे तीन तारीख की लाइव इवेंट के अंदर ये मैंने लाइव एक वीक लाइव दिया था। कंटिन्यू मैं डेली बोलता रहा, जब ये सिग्नल आया तब से कंटिन्यू बोलता रहा, इसको होल्ड रखिए, होल्ड रखिए, होल्ड रखिए। अच्छी तरह से ये मार्केट ऊपर गया। यहाँ पर देखिए तो बाई के पहले एक ऊपर की साइड का एरो था, मतलब कि ये कंफर्म था। आगे जाकर आपको बोला गया कि ये और ऊपर जाने वाला है, होल्ड रखिए। यहाँ भी आपको बोला गया और ऊपर जाने वाला है, होल्ड रखिए। यहाँ भी आपको बोला गया और ऊपर जाने वाला है, होल्ड रखिए। यहाँ भी आपको बोला गया ये और ऊपर जाने वाला है, होल्ड रखिए। आगे जाकर यहाँ भी आपको बोला गया ये और ऊपर जाने वाला है, होल्ड रखिए। यहाँ भी आपको बोला गया ये और ऊपर जाने वाला है, होल्ड रखिए। यहाँ भी आपको बोला गया है कि ये और ऊपर जाने वाला है, होल्ड रखिए। और करीबन यहाँ पर सेल सिग्नल जनरेट हुआ और आपको बोल दिया कि अब यहाँ पर एग्जिट कर लीजिए। तो मैक्सिमम जितना रैली निकलता है उनमें से मैक्सिमम आपको प्रॉफिट करवाकर आपको देगा। ये दस तारीख का लाइव इवेंट के अंदर भी आप चेक कर लीजिएगा। कल मैंने आपको बोला था सेल करने के लिए, अच्छी तरह से मार्केट ऊपर गया और उसके बाद आपको एग्जिट करवाने के बाद आपको सेल दिया। तो ये टोटल आपको टू मंथ का live performance मैंने आपको दिखाया है। अगर किसी को डेमो देखना है तो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं अब उसको फ्री में डेमो दिखा दूंगा। अगर आप हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, क्योंकि हम इस चैनल पर फ्री में डेली सिग्नल प्रोवाइड करते हैं। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। तब तक बने रहे हमारे इस यूट्यूब चैनल के साथ। जय हिंद।